यह सही है, जैलो, ठ्वाक सलाम और स्वाज़त है आपका मेरे चैनल दे फिर से एक बार और इस बार मेरे पास कोई इस बार कोई ट्रावल वीडियो नहीं है पर मैं लेकर आया हूँ आपके लिए अपना खुद का रिव्यू अफ पठान जी हाँ मैंने पठान देखी है कल पठान देखके आने के बाद मुझे मौलम पड़ा के भाई साथ उस पिच्चर में स्टोरी ना भी कोई चीज है नहीं उन्होंने तीन मुद्धे जो भारत में बड़ा ही फेमस है उनको पकड़ा और अच्छे से यह घुमा के एक्शन भरके और पिच्चर रिलीस कर दी और भाई साथ जो सलमान खान के एक इंट्री थी ना ओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओ मज़ा आजाता इसमें जतना भी कर लो कम है शारुक खान मुझे इतना ज्यादा अच्छा नहीं लगा पर एक्षिन बहुत था कुछ फीचुरिस्टिक चीजे भी दिखाई थी कि हम ऐसे भी उड़ सकते हैं वैसे भी उड़ सकते हैं यह भी कर सकते हैं इस तरह के बॉंशेल् कि बहुत कोशिश की गई है दूसरी बात इन्होंने तीम मेन जो कंटेंट हैं चोबसे ज्यादा एट्राक्शन देगा उसकी कोशिश की गई है जैसे कि इंडिया पाकिस्तान इस पाइए वह जासूस वगएरा के वह सब रखने ही कोशिश करी है और उसके बाद उन्होंने क कोशिश करी है एक्षिन दिखाने के एक्षिन दभरपूर है स्टूरी बिलकुल नहीं है माजा बिलकुल नहीं आयेगा आप समाने लोग सारे स्टोरी जितने भी प्लॉट्स है मूवी के वह या तो कबीर की मूवी से लिए गए जहां पर एक स्पाय था उसके बाद या तो सल पिचर चली क्यों इतना पैसा कैसे कमा लिया मैं बता हूं आपको सबसे बढ़िया मोटा मोटा पिचर को हिट बनाने के लिए सबसे बड़ा श्रेज जाता है वह आपका बाइकॉट गैंग को तो टुटर बैट के बाइकॉट करके बनाते रहते हैं हैस्टैक्स इतना कोड़ी माशालाम बहुत अच्छी है कोई जवाब नहीं है उस चीज का शारुक खान नहीं भी जाल किया है एक और चीज मैं है करना चाहता हूं मैं इसमें ना